Good morning, welcome back, सत श्री अकाल, केम छो, सुप्रभात। आइए आरबी क्लासेस यूट्यूब चैनल पर आपका एक बार पुनः स्वागत करते हैं। जल्दी सब लोग लाइव आ जाएं। जितने लोग भी लाइव हैं, जितने लोग भी लाइव चैट पर लगे हुए हैं, जिनके पास भी अभी तक लिंक शेयर हो चुकी है या लिंक पर जितने लोग जुड़े हुए हैं, है ना, वो आगे भी फॉरवर्ड करते रहें। environment का एक नया टॉपिक आपके सामने है, वन्य जीव संरक्षण परियोजना, वाइल्ड लाइफ कंजर्वेशन प्रोजेक्ट्स। ये क्या है, इसके अंतर्गत क्या क्या चीजें हमको पढ़नी है, वही हम आज क्लियर करेंगे। ठीक है, तो ध्यान से पढ़िएगा, ध्यान से समझिएगा, ऐसा कुछ नहीं जो आपको समझ में ना आए। ठीक है, चलिए शुरू करते हैं भैया आज की क्लास। और पहली परियोजना देखिए कौन सी है, बहुत ही इंपॉर्टेंट, मोस्ट इंपॉर्टेंट, जितना आप कह लीजिए उतना कम। ठीक है, उसका नाम क्या है? bagh pariyojana। नाम क्या है उसका? bagh pariyojana। bagh pariyojana, in English tiger project, tiger project. बात समझ पाए भैया? Tiger project. आइए इसकी चर्चा आपसे करते हैं। तो जितने लोग भी लाइव हैं, हमने कहा कुछ ना कुछ सुबह की क्लास होती है तो कुछ ना कुछ बताना पड़ता है, कुछ ना कुछ मोटिवेशन देना पड़ता है आपको सुबह सुबह। तो कुछ लाइंस हमारे पास होती है जिसके बारे में आपको हम चर्चा रोज करते हैं। ठीक, आज की लाइन क्या है? बड़ी प्यारी लाइन, बहुत ही प्यारी लाइन है, किसी ने बहुत खूब कहा है, कभी जिंदगी में खुशियां मिलें, कभी जिंदगी में खुशियां मिलें तो मिठाई समझकर, है ना, कभी जिंदगी में खुशियां मिलें तो मिठाई समझकर चख लेना। अगली लाइन बहुत ही अच्छी है, अगर गम आए, अगर गम आए तो दवा समझकर खा लेना। ठीक है, इसका सार क्या भैया कि कभी भी गम से ना घबराएं, कभी भी दुख से ना घबराएं, हमेशा प्रयासरत रहें, आगे बढ़ने का प्रयास करते रहें। ठीक, अभी इसके ऊपर कहानी आपको हम आगे बताएंगे। टॉपिक शुरू करते हैं क्योंकि कम लोग जुड़े हुए हैं अभी, कहानी बता देंगे तो समझ ही नहीं पाए सर ने कौन सी कहानी बताई, उसका मेन थीम क्या थी उसकी, क्यों हमको बताया गया। ठीक है, तो हेडिंग डालिएगा भैया, वन्य जीव संरक्षण परियोजना, वाइल्ड लाइफ कंजर्वेशन प्रोजेक्ट्स। और इसमें पहला टॉपिक कौन सा है? bagh pariyojana। पहला टॉपिक कौन सा है? bagh pariyojana। आइए इसकी चर्चा हम आपसे करते हैं। देखिए, bagh pariyojana की बात की जाए तो सबसे पहला कि शुभारंभ इसका कब किया गया था, ठीक, शुभारंभ इसका कब किया गया था, इस बाघ परियोजना के शुभारंभ कब की गई थी? सात अप्रैल उन्नीस सौ तिहत्तर। कब की गई थी? सात अप्रैल उन्नीस सौ तिहत्तर को इस परियोजना की शुरुआत की गई थी। ठीक है, आपको पता होगा भैया कि भारत ने वन्य जीव संरक्षण अधिनियम कब लाया था, जल्दी कमेंट करके बताइएगा। वन्य जीव संरक्षण अधिनियम भारत ने कब लाया था? हमने पिछली कई क्लास में इसकी चर्चा कई बार की आपसे। ठीक, तो शुभारंभ कब किया गया इसका भैया? सात अप्रैल उन्नीस सौ तिहत्तर को। अब दो हज़ार पाँच में एन टी सी ए लाया गया। क्या लाया गया भैया? दो हज़ार पाँच में क्या लाया गया? दो हज़ार पाँच में एन टी सी ए लाया गया। ये है क्या, इसका फुल फॉर्म क्या होता है, आइए देखते हैं। इसका फुल फॉर्म क्या होता है भैया? National tiger conservation authority. देखिए क्या इसका मतलब होता है भैया, national tiger national tiger conservation conservation authority, ठीक है, authority N T C A. इसकी हिंदी क्या होगी भैया? राष्ट्रीय बाघ संरक्षण प्राधिकरण। हिंदी क्या होगी भैया इसकी? देखिएगा, राष्ट्रीय राष्ट्रीय बाघ संरक्षण संरक्षण प्राधिकरण, ठीक है, राष्ट्रीय बाघ संरक्षण प्राधिकरण। किसकी हिंदी होगी भैया? एन टी सी ए की। जल्दी से इतना नोट करिएगा फिर आगे बढ़ते हैं जी, जल्दी इतना नोट करिए भैया फिर आगे बढ़ते हैं। चीजें तो दिख रही है ना क्लियर? अब जरा कमेंट करके बताइए चीजें क्लियर दिख रही है ना, कहीं पे किसी कोई दिक्कत तो नहीं? दीक्षित सर आप भी बता सकते हैं, चीजें क्लियर दिख रही है ना? चलिए अगले टॉपिक की तरफ बढ़ते हैं भैया, मतलब इसी में आगे कुछ जोड़ते हैं, आपको बताते हैं इसका उद्देश्य क्या था। आइए उद्देश्य की बात करते हैं, इसका उद्देश्य क्या था। ठीक, अब उद्देश्य की बात की जाए तो इसका उद्देश्य क्या था? पहला तो भैया जो बाघों की गिरती संख्या थी उसको बढ़ाना। तो पहला उद्देश्य क्या था भैया? बाघों की गिरती संख्या को बढ़ाना, बाघों की गिरती संख्या को बढ़ाना। ठीक है, ये पहला उद्देश्य इसका था। दूसरा उद्देश्य इसका क्या था भाई, बाघों की जब गिरती संख्या बढ़ेगी तो हमारी जो हमारा जो पारिस्थितिकी तंत्र है वो संतुलित होगा। तो दूसरा क्या भैया, पारिस्थितिकी पारिस्थितिकी तंत्र को पारिस्थितिकी तंत्र को संतुलित करना, संतुलित करना। क्लियर हुआ भैया? तो जो बाघों की गिरती संख्या थी उसको बढ़ाने का काम किया गया इसके द्वारा, और बाघों की संख्या बढ़ेगी तो हमारा जो इकोसिस्टम है वो भी क्या होगा भैया, संतुलित होगा। ठीक, जल्दी नोट करिएगा यहां तक, जल्दी नोट करिए, फिर आगे बढ़ते हैं। ठीक है, नोट हुआ? चलिए अब एक एक करके जानते हैं भैया। बाघों की चर्चा कर रहे थे, बाघों के बारे में बताते हैं। ठीक है, अब उसके बारे में चर्चा करते चलते हैं भैया, क्या क्या है इसमें, क्या क्या चीजें हैं, कैसे हमको जानना है। अब बात की जाए भैया वर्तमान में, तो वर्तमान में भारत में कुल पचास टाइगर रिजर्व हैं। कितने भैया वर्तमान में, कुल कितने भैया भारत में, वर्तमान में कुल कितने टाइगर रिजर्व भैया, पचास टाइगर रिजर्व हैं। कहां पर, भारत में। कुल पचास टाइगर रिजर्व कहां पर है भैया, भारत में। अब कुछ टाइगर रिजर्व जो इंपॉर्टेंट है उनकी चर्चा हम कर देते हैं। ठीक है, तो हुआ क्या भैया, एक जुलाई दो हज़ार चौदह को, तो सन याद रखिएगा, एक जुलाई दो हज़ार चौदह को भारत का सबसे छोटा टाइगर रिजर्व घोषित किया गया। और कहां पर भैया, बोर, महाराष्ट्र में एक बोर नामक टाइगर रिजर्व है। ठीक है, दो हज़ार चौदह में इसे टाइगर रिजर्व घोषित किया गया। तो पॉइंट करके हम लिखेंगे भैया एक जुलाई, आप तारीख भूल जाइए लेकिन वर्ष याद रखिएगा भैया, एक जुलाई दो हज़ार चौदह को, ठीक, महाराष्ट्र के बोर, वहां का जो वन्यजीव अभयारण्य था भैया, पहले ये जो बोर था वो क्या था, ये वन्यजीव अभयारण्य था, इसे महाराष्ट्र का छठा, ठीक है, हमने कहा बोर वन्यजीव वन्य जीव अभ्यारण्य को, वन्य जीव अभ्यारण्य को, ठीक भैया, महाराष्ट्र का छठा, महाराष्ट्र का छठा, ठीक, तथा भारत का सैतालीसवां, तथा भैया भारत का कौन सा, भारत का सैतालीसवां, भारत का सैतालीसवां टाइगर रिजर्व घोषित किया गया, टाइगर रिजर्व घोषित किया गया। ठीक, जल्दी से नोट करिएगा भाई। हमने कहा कि जो महाराष्ट्र का बोर नामक स्थान है, बोर नामक वन्यजीव अभ्यारण्य था, उसे दो हज़ार चौदह में महाराष्ट्र का तो छठा, महाराष्ट्र का छठा, लेकिन पूरे भारत की बात की जाए भैया तो पूरे भारत का कौन सा, महाराष्ट्र का छठा, और पूरे भारत का कौन सा भैया, सैतालीसवां टाइगर रिजर्व घोषित किया गया। जल्दी नोट करिएगा भैया जी, चीजें दिख रही ना। अच्छा, थोड़ा सा नीचे कट रहा है, चलिए थोड़ा सा नीचे कट रहा ना, भी ऊपर करते हैं तो दिखने लगेगा, थोड़ा सा नीचे कट रहा था, ठीक, अब दिख रहा होगा। इतना नोट हुआ भैया? नोट करिए जल्दी से भैया, कमेंट करके जल्दी बताइए। ठीक, आप जानते हैं राजाजी राष्ट्रीय पार्क कहाँ है भैया? है? चलिए अगला पॉइंट लिखिएगा भैया, अगला पॉइंट लिखिएगा, राजाजी राष्ट्रीय, उत्तराखंड में ना भैया, राजाजी राष्ट्रीय पार्क को, पार्क को भारत का अड़तालीसवां, भाई सैतालीसवां तो हो चुका था ना, भारत का अड़तालीसवां, भारत का अड़तालीसवां तथा उत्तराखंड का, तथा उत्तराखंड का दूसरा कौन सा भैया, उत्तराखंड का दूसरा टाइगर रिजर्व घोषित किया गया, टाइगर रिजर्व घोषित किया गया, उत्तराखंड का दूसरा टाइगर रिजर्व घोषित किया गया। ठीक है भाई, हमने कहा भैया कि भारत का कौन सा, भारत का भैया अड़तालीसवां है ना, और उत्तराखंड का कौन सा भैया, उत्तराखंड का दूसरा टाइगर रिजर्व घोषित किया गया। तो हमसे पूछेगा भैया कि तो पहला कौन सा था, तो पहला कौन सा था, तो पहला कौन सा था भैया, जिम कार्बेट। पहला कौन सा था भैया, जिम कार्बेट। तो उत्तराखंड का पहला कौन सा था भैया, पहला था जिम कार्बेट। ठीक है, वही हेली जो सबसे पहले स्थापित हुआ था राष्ट्रीय उद्यान के रूप में। तो पहला टाइगर रिजर्व उत्तराखंड का कौन सा भैया, जिम कार्बेट। जल्दी नोट करिएगा भैया।
जी। वीडियो के अंत तक बने रहिएगा, लास्ट में मोटिवेशनल कहानी आपको जरूर बताएंगे, ठीक है। बने रहेंगे तो कुछ ना कुछ सीखते ही रहेंगे, ठीक। अगली बात करते हैं भैया दो हज़ार सोलह में असम के ओरंग को, दो हज़ार सोलह में दो हज़ार सोलह में असम के ओरंग को, किसे भैया? असम के ओरंग को, ठीक है। तो अगला पॉइंट करके लिखेंगे भैया हम दो हज़ार सोलह में दो हज़ार सोलह में किसे भैया? असम के ओरंग को, ठीक है, असम के ओरंग को। वहां का ओरंग वन्यजीव अभयारण्य था जिसे दो हज़ार सोलह में क्या घोषित किया गया? टाइगर रिजर्व घोषित किया गया। और कौन सा किया गया भाई? उनचासवां ओरंग को उनचासवां, ठीक, तथा ओरंग को उनचासवां तथा एक स्थान है इसके अलावा, ठीक है, और है कहां पर भैया? उसे पचासवां घोषित किया गया अरुणाचल प्रदेश के कमलांग को, तथा तथा अरुणाचल प्रदेश के तथा अरुणाचल प्रदेश के कमलांग को कमलांग को को भारत का पचासवां, कमलांग को भारत का पचासवां भारत का पचासवां टाइगर रिजर्व घोषित किया गया, पचासवां टाइगर रिजर्व घोषित किया गया, ठीक। तो जल्दी से नोट करिएगा भैया, ठीक है। हमने कहा कि दो हज़ार सोलह में भैया असम के ओरंग को उनचासवां तथा अरुणाचल प्रदेश के कमलांग को पचासवां टाइगर रिजर्व घोषित किया गया। कहां का भैया? भारत का, ठीक। नोट हुआ भैया। अगला देखिए पूछ सकता है भैया कि भारत के कुल भौगोलिक क्षेत्रफल के कितने परसेंट पर, ठीक है, टाइगर रिजर्व जो क्षेत्र घोषित किए गए उनका विस्तार है। तो भारत के कुल भौगोलिक क्षेत्र मतलब जितना भौगोलिक क्षेत्रफल है भारत का भैया, तो भारत के कुल कुल भौगोलिक कुल भौगोलिक ठीक, कुल भौगोलिक क्षेत्रफल के कुल भौगोलिक क्षेत्रफल के कितना दो दशमलव एक छह परसेंट पर। नोट करिएगा भैया, क्षेत्रफल के दो दशमलव एक एक छह परसेंट पर किसका विस्तार है? टाइगर रिजर्व का। ठीक, तो इंपॉर्टेंट है भैया ये दो दशमलव एक छह परसेंट भूभाग पर किसका विस्तार है? टाइगर रिजर्व का, पूरे भारत के भौगोलिक क्षेत्रफल के। ठीक है, जल्दी नोट करिएगा भैया इसको, फिर आगे बढ़ते हैं, चीजों को आगे लेके चलते हैं। अब दो हज़ार छह में भैया एक कार्यक्रम चलाया गया था जिसका नाम ही रखा गया बाघ कार्यक्रम। बाघों की गणना की गई इसमें, ठीक है, बाघों की संख्या निकाली गई। तो बाघ संरक्षण कार्यक्रम के दौरान दो हज़ार छह में कार्यक्रम चलाया गया भैया, उस कार्यक्रम का नाम क्या था? तो दो हज़ार छह के बाघ संरक्षण बाघ संरक्षण कार्यक्रम बाघ संरक्षण कार्यक्रम, ठीक है, कार्यक्रम के द्वारा के द्वारा बाघों की संख्या बताई गई भैया, के द्वारा बाघों की संख्या बाघों की संख्या और कितनी बताई गई? चौदह सौ ग्यारह। कितनी बताई गई भैया बाघों की संख्या कितनी बताई गई? चौदह सौ ग्यारह। कितनी बताई गई? चौदह सौ ग्यारह बाघों की संख्या बताई गई। क्लियर हुआ इतना भैया? तो हमने कहा कि बाघों की संख्या कितनी बताई गई? चौदह सौ ग्यारह। कब बताई गई? दो हज़ार छह में। और किसके द्वारा बताई गई? बाघ संरक्षण कार्यक्रम के द्वारा बताई गई। दो हज़ार दस में बढ़कर कितनी हो गई संख्या ये भैया? नोट करते चलिएगा, इंपॉर्टेंट है। दो हज़ार दस में भैया सत्रह सौ छह हो गई। कितनी हो गई? सत्रह सौ छह हो गई। और दो हज़ार चौदह में कितनी हो गई? नोट करिएगा इसको भी भैया, दो हज़ार चौदह में दो हज़ार दो सौ छब्बीस। कितनी हो गई भैया? दो हज़ार दो सौ छब्बीस। बाघों की संख्या कितनी हो गई? दो हज़ार दो सौ छब्बीस हो गई। कब? दो हज़ार चौदह में। अब बात करते हैं वर्तमान में कितनी है। हमसे पूछ सकता है वर्तमान में कितनी भैया, तो वर्तमान में दो हज़ार नौ सौ सड़सठ है। इस चीज का ध्यान रखिएगा भैया, वर्तमान में कितनी है? दो हज़ार नौ सौ सड़सठ। ये बाघों की संख्या है भैया, ठीक है। ये दो हज़ार दस का आंकड़ा है, ये दो हज़ार दस का आंकड़ा है, ये दो हज़ार चौदह का आंकड़ा है, ये वर्तमान का आंकड़ा है, ठीक। वर्तमान में बाघों की संख्या कितनी भैया? दो हज़ार नौ सौ सड़सठ है। क्लियर हुआ इतना? तो नोट करिएगा इसको भैया, और कहीं भी कोई भी दिक्कत हो कमेंट करके बताते रहिए।
ठीक, जल्दी नोट करिएगा भैया। नोट हुआ इतना? जल्दी कमेंट करके बताइए नोट हो गया। ठीक, अगली बात करते हैं भैया, हमसे पूछा जाएगा कि सबसे बड़ा टाइगर रिजर्व भारत का कौन सा है। देखिए पॉइंट करके लिखेंगे भैया हम, भारत का सबसे बड़ा, भारत का सबसे बड़ा, भारत का सबसे बड़ा टाइगर रिजर्व कौन सा है? भारत का सबसे बड़ा टाइगर रिजर्व, ठीक, टाइगर रिजर्व कौन सा भैया? नाम है उसका नागार्जुन। नाम क्या? नागार्जुन। देखिए साउथ के एक हीरो भी है नागार्जुन, ठीक है, नागार्जुन सागर नाम है। क्या नाम उसका भैया? नागार्जुन सागर, नागार्जुन सागर, ठीक है। इसका और भी नाम रखा गया, क्या रखा गया? श्री सैलम। क्या रखा गया भैया? श्री सैलम, ठीक है। नागार्जुन सागर भारत का सबसे बड़ा टाइगर रिजर्व है, ठीक। नाम क्या भैया? नागार्जुन सागर। और कहां पर है भैया ये जल्दी कमेंट करके बताइएगा। इसका नाम है श्री सैलम अभ्यारण्य। जल्दी कमेंट करके बताइए भैया कहां पर है ये श्री सैलम अभ्यारण्य। जल्दी कमेंट करके बताइए कहां पर है ये, नहीं तो हम तो बताएंगे ही। कहां पर देखिए भैया? अरुणाचल प्रदेश में। कहां पर है? अरुणाचल प्रदेश में है। जल्दी कमेंट करके बताइए कहां पर है ये है? आंध्र प्रदेश, अरुणाचल प्रदेश, जल्दी बताइए कमेंट करके भैया। ए पी हमने बता दिया, अब कमेंट करके आप बताइए जल्दी कहाँ है, ठीक है। अब क्षेत्रफल देखिए भैया कितना है इसका, तीन हजार दो सौ छियानवे दशमलव तीन एक वर्ग किलोमीटर। कितना देखिए भैया? तीन हजार दो सौ छियानवे दशमलव तीन एक वर्ग किलोमीटर। इसको भी नोट करिएगा नीचे, कमेंट करके जल्दी बताइए श्री सैलम कहाँ पर है। थोड़ी बहुत मेहनत सर्च वर्च आप लोग भी करते रहिए, हम्म नहीं तो स्थिर हो जाते हैं आप लोग। सबसे छोटा देखिए कहाँ पे, अभी हमने चर्चा की थी, सबसे छोटा कौन सा है? सबसे छोटा कौन सा है? देखिए अभी हमने चर्चा की थी भैया, उसका नाम क्या है? बोर, ठीक है, Bor tiger reserve, Bor tiger reserve.
बोर टाइगर रिजर्व, और कहाँ भैया? महाराष्ट्र में। कहाँ पर भैया ये? महाराष्ट्र में है, जिसे दो हज़ार चौदह में टाइगर रिजर्व के रूप में घोषित किया गया। दो हज़ार चौदह में टाइगर रिजर्व के रूप में घोषित किया गया। किसको भैया? बोर टाइगर रिजर्व को। ठीक है, कहाँ पर है? महाराष्ट्र में। एरिया की बात कीजिए, एरिया कितनी भैया इसकी? एक सौ अड़तीस दशमलव एक दो वर्ग किलोमीटर। ठीक, एक सौ अड़तीस दशमलव एक दो वर्ग किलोमीटर किसकी एरिया भैया? बोर टाइगर रिजर्व की। क्लियर हुआ इतना? जल्दी से नोट करिएगा भैया। कुछ लोग तो आंसर सही दे रहे हैं श्री सैलम का। हम्म इतनी बातें समझ में आ गई भैया? जल्दी कमेंट करके बताइए, जितना बताएगा सब समझ में आ गया? कहीं भी किसी को कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। ठीक है, अब श्री सैलम में भैया एक पॉइंट छूटा हुआ था कि श्री सैलम की स्थापना हुई थी भैया नाइनटीन सेवेंटी एट में। कब हुई थी? नाइनटीन सेवेंटी एट में। और उसे टाइगर रिजर्व कब घोषित किया गया था भैया? उन्नीस सौ तिरासी में। अठहत्तर में स्थापना हुई थी किसकी? श्री सैलम की। थोड़ा सा आप रिवाइंड करेंगे भैया, क्योंकि जितना पॉइंट हमको मिला भैया हमने सोचा कि आपको मेंशन करवा दिया जाए, बाकी तो बहुत सारी चीज़ें हैं। कि श्री सैलम की स्थापना कब हुई थी? उन्नीस सौ अठहत्तर में हुई थी भैया, लेकिन ये टाइगर रिजर्व के रूप में कब घोषित किया गया था? उन्नीस सौ तिरासी में। ठीक, इसको भी नोट कर लीजिएगा वहीं कहीं, ठीक ना? ठीक है, ठीक। अगली बात करते हैं भैया, जो बोर अभ्यारण्य बताएगा ना भैया, उसकी स्थापना उन्नीस सौ सत्तर में हुई थी। कब हुई थी भैया बोर अभ्यारण्य की स्थापना? उन्नीस सौ सत्तर में। ये उन्नीस सौ सत्तर में स्थापित हुआ था और दो हज़ार चौदह में इसे टाइगर रिजर्व घोषित किया गया। जरा ये बताइए, पढ़ने में मजा तो आ रहा ना भैया? किसी को कोई दिक्कत कहीं पे? क्योंकि जब तक पढ़ने में मजा ना आए तब तक पढ़ाने में भी मजा नहीं आता है। जब आप अच्छे से पढ़ते हैं, मन लगा के पढ़ते हैं, तो पढ़ाने में भी हमको अच्छा लगता है कि नहीं आप लोग अच्छे से पढ़ रहे हैं, चीज़ों को अच्छे से समझ रहे हैं। जैसे ज्योग्राफी क्लास में आप देखता हूँ कि नहीं इंटरेस्ट है, जितने बच्चे जुड़े होते हैं उनका इंटरेस्ट बना हुआ है, तो अच्छा लगता है कि नहीं हम चीज़ों को अच्छा कर पा रहे हैं ना। चलिए अगली बात करते हैं भैया, सबसे अधिक बाघों की संख्या कहाँ पर है भारत में? तो आपको पता है भैया एक स्टेट है, उसका नाम ही टाइगर स्टेट है। कौन सा भैया? टाइगर स्टेट किसे बोलते हैं? टाइगर स्टेट एम पी को। एम पी को क्या बोलते हैं? टाइगर स्टेट बोलते हैं, क्योंकि यहीं पर बाघों की संख्या सर्वाधिक है। और कितनी है? पाँच सौ छब्बीस। सर्वाधिक बाघों की संख्या कहाँ भैया? एम पी में, इसीलिए इसको टाइगर स्टेट बोला जाता है। कितनी है? पाँच सौ छब्बीस। दूसरे स्थान पर कौन सा राज्य भी है? कर्नाटक। कौन सा? कर्नाटक। कितनी है? पाँच सौ चौबीस। कितनी है? पाँच सौ चौबीस। क्लियर हुआ? अब बात कीजिए अभी यू पी में बाघों की संख्या कितनी है या उत्तराखंड में कितनी है, तो तीसरे स्थान पर भैया कौन सा? उत्तराखंड। ठीक है, तीसरे स्थान पर कौन सा भैया? उत्तराखंड। यहां पर बाघों की संख्या कितनी नोट करेगी भैया? चार सौ बयालीस, चार सौ बयालीस। यू पी में कितनी भैया?
यूपी में एक सौ सत्रह, यूपी में कितनी बाघों की संख्या भी एक सौ सत्रह। जल्दी से पॉइंट भी मेंशन करिएगा, वहीं पर कॉपी में जल्दी से पॉइंट मेंशन करिएगा जी। तब तक हम देख रहे हैं चीजें दिख रही हैं, हाँ दिख तो रही भैया, अच्छे से दिख रही चीजें आपको, जल्दी से मेंशन करिएगा भैया चीजों को। ठीक, चलिए आगे बढ़ते हैं भैया। ये तो बात रही भैया कि इसकी सर्वाधिक कहां पर है, ठीक है। अब अगर पूछे भैया कि सबसे अधिक बाघों की संख्या किस देश में है, तो भारत में है। कितनी संख्या आप जान ही चुके हैं। दूसरे स्थान पर रूस है, ठीक है। तो सबसे अधिक बाघों की संख्या भैया भारत में है, दूसरे स्थान पर कौन सा भैया, सेकंड पर कौन सा, रूस है। और रूस में बाघों की संख्या कितनी भैया, चार सौ तैंतीस। कितनी है, चार सौ तैंतीस है। जरा सोचिए कि यूपी में, भारत में तो एक राज्य में इतनी संख्या है, ठीक है। अब बात करते हैं यूपी की। यूपी में कौन कौन सा बाघ अभ्यारण्य है, ठीक है, कौन कौन सा बाघ टाइगर रिजर्व क्षेत्र कौन कौन सा घोषित किया गया, कब किया गया, ठीक है। तो कौन कौन सा यूपी में देखिएगा भैया, नोट करिएगा। यूपी में अभी तीन है, दो के स्थापना की बात की जा रही है। एक दुधवा है, ये टाइगर रिजर्व है भैया, दुधवा कहां पर, लखीमपुर में, नेपाल के बॉर्डर पर, ठीक है, लखीमपुर में दुधवा। और कब, नाइनटीन एटी सेवन में, उन्नीस सौ सतासी में। दूसरा कौन सा भैया, एक आप लोगों ने नाम भी नहीं सुना होगा भैया, अमानगढ़, या सुना होगा तो अच्छी बात है, अमानगढ़। अब ये अमानगढ़ कहां पर है, अमानगढ़ टाइगर रिजर्व कहां पर भैया, ये कहां पर है, बिजनौर में। ये कहां है, बिजनौर में है, ठीक है। ये कब घोषित हुआ, दो हज़ार बारह में, ठीक। लास्ट में Pilibhit tiger reserve, Pilibhit tiger reserve, ये कब भैया, दो हज़ार चौदह में, ठीक। ये यूपी के तीन टाइगर रिजर्व हैं, ठीक। दो के स्थापना की बात की जा रही है, कहां कहां पर भैया, चित्रकूट में, और कहां पर, ललितपुर में। नीचे नोट करके लिख लेंगे भैया, दो जगहों पर टाइगर रिजर्व स्थापना की बात हो रही है, कहां कहां पर भैया, चित्रकूट और ललितपुर में। वर्तमान में तीन जगहों पर है, चित्रकूट और ललितपुर में टाइगर रिजर्व की स्थापना की बात की जा रही है जी। ये पॉइंट भी जल्दी से मेंशन करिएगा भैया जी, जल्दी से मेंशन करिएगा।
चलिए इसी से भैया अगले पॉइंट की तरफ बढ़ते हैं हम। देखिए पॉइंट कौन सा भैया, विश्व का विश्व का सबसे ऊंचा विश्व का सबसे ऊंचा टाइगर रिजर्व कौन सा है? विश्व का सबसे ऊंचा टाइगर रिजर्व कौन सा है? टाइगर रिजर्व, ठीक है, कौन सा है? नाम दफा। कौन सा भैया? नाम दफा। और कहां पर है? अरुणाचल प्रदेश में। नाम दफा विश्व का सबसे ऊंचा टाइगर रिजर्व है और है कहां पर भैया? अरुणाचल प्रदेश में। तो इस पॉइंट को भी आप मेंशन करेंगे, ठीक है। अगला भैया विश्व का सबसे अधिक घनत्व वाला, विश्व का सर्वाधिक विश्व का सर्वाधिक घनत्व, ठीक भैया, विश्व का सर्वाधिक घनत्व वाला टाइगर रिजर्व कौन सा है? तो कौन सा देखिएगा भैया, काजीरंगा, जहां पर एक सींग वाले गैंडे को भी संरक्षण दिया जा रहा है, काजीरंगा। और काजीरंगा कहां पर भैया? असम में। काजीरंगा असम में है, ठीक जी। जल्दी से नोट करिएगा भैया, नोट हो भैया इतना। आगे बढ़े, चलो आगे बढ़ते हैं भैया। अगला पूछा जाए भैया, विश्व का पहला बाघ शिखर सम्मेलन कब और कहां हुआ था? तो एक स्थान है सेंट पीटर्सबर्ग, ठीक है, रूस का एक स्थान भी जिसका नाम क्या, सेंट पीटर्सबर्ग, वहीं पर विश्व का पहला यह सम्मेलन किया गया, ठीक। तो हमने पॉइंट कौन सा बताया भैया? हमने कहा विश्व का पहला, ठीक, विश्व का पहला, विश्व का पहला, और कौन सा सम्मेलन भैया? बाघ शिखर सम्मेलन। कहां पर किया गया? सेंट पीटर्सबर्ग में। विश्व का पहला बाघ शिखर सम्मेलन बाघ शिखर सम्मेलन सम्मेलन, ठीक है। कब किया गया भैया? दो हज़ार दस में किया गया, दो हज़ार दस में किया गया। और कहाँ किया गया? सेंट पीटर्सबर्ग में। कहाँ किया गया भैया? सेंट पीटर्सबर्ग में, सेंट पीटर्सबर्ग में। और है कहाँ पर भैया स्थान ये? रूस में, ठीक। सेंट पीटर्सबर्ग में विश्व का पहला बाघ शिखर सम्मेलन किया गया। यह है कहाँ पर? सेंट पीटर्सबर्ग में है। नोट करिएगा भैया। बात करते हैं सफेद बाघ की, तो थोड़ा सा बैकग्राउंड अर्थात थोड़ा सा हिस्ट्री की तरफ बढ़ेंगे हम। अब हुआ क्या भैया कि विश्व का पहला सफेद बाघ पूछा जाएगा कब और कहां देखा गया, तो एक पर्टिकुलर डेट बताएगी सत्ताईस मई उन्नीस सौ इक्यावन को। एम पी में एक जिला जिसका नाम है सीधी जिला, एम पी में एक जिला इसका नाम क्या है? सीधी जिला है एम पी में। तो सीधी जिले के एक महाराजा थे मार्तंड सिंह, है ना, वहां के महाराजा थे मार्तंड सिंह, वो शिकार पर निकले हुए थे। सत्ताईस मई उन्नीस सौ इक्यावन को उन्होंने पहली बार सफेद बाघ को देखा और वो शावक था। शावक का मतलब क्या भी बच्चा था वो, ठीक। अब उन्होंने किया क्या भैया, इसको लाकर एक बाड़े में रख दिया, ठीक है, एक बाड़े में रख दिया, जिनके पास एक किला था उसी किले के बाड़े में रख दिया जहां पर सैलानी आते थे इसको देखने के लिए। महाराजा ने इसका नाम रखा था मोहन। तो जो पहला सफेद बाघ देखा गया कहां पर? एम पी के सीधी जिले में। किसने देखा? महाराजा मार्तंड सिंह ने। कब देखा? उन्नीस सौ इक्यावन में। इन्होंने इसका नाम क्या रखा? मोहन रखा, है ना। तो पॉइंट करके लिखेंगे भैया हम, देखिए इसीलिए सफेद कलर के सफेद कलर से लिख रहे हैं ना भैया इसको, देखिएगा। विश्व का पहला सफेद बाघ, विश्व का पहला सफेद बाघ, विश्व का पहला सफेद बाघ, ठीक। कहां देखा गया भैया? सत्ताईस मई सत्ताईस मई उन्नीस सौ इक्यावन को, सत्ताईस मई उन्नीस सौ इक्यावन को एम पी के सीधी एम पी के सीधी जिले में जिले में महाराजा मार्तंड, महाराजा मार्तंड सिंह ने, महाराजा मार्तंड सिंह ने शिकार के दौरान देखा। मार्तंड सिंह ने किसके दौरान देखा भैया? शिकार के दौरान देखा। ठीक, शिकार के दौरान। और इन्होंने इसका नाम क्या रखा भैया? नाम क्या रखा भैया इसका? मोहन। ठीक, नाम क्या रखा? मोहन। नोट करिएगा भैया ये पॉइंट भी। नाम क्या रखा गया भैया इसका? मोहन रखा गया। किसके द्वारा? महाराजा मार्तंड सिंह के द्वारा। बात क्लियर हो गई इतनी भैया? हम्म, आगे बढ़ा जाए। अब अगर पूछा जाए भैया कि भारत का पहला, भारत यानी विश्व का पहला सफेद बाघ रिजर्व कहां स्थापित किया गया? White tiger safari. तो विश्व का पहला, विश्व का पहला सफेद बाघ रिजर्व, विश्व का पहला सफेद बाघ रिजर्व है ना, white tiger safari, white tiger safari, ठीक है, की स्थापना कहां की गई भैया? बिल्कुल, अब देखिए कहां की गई, सतना, एम पी के सतना के एक भैया मुकुंदपुर है। एम पी के सतना में क्या भैया? एक मुकुंदपुर, एम पी के सतना जिला है ना भैया, वहां पर एम पी के सतना जिले के मुकुंदपुर में है, जिले के मुकुंदपुर में, मुकुंदपुर में। और स्थापना कब हुई थी भैया, इसको हम लिखेंगे मुकुंदपुर में। स्थापना कब की गई भैया इसकी? दो हज़ार सोलह में। कब की गई? दो हज़ार सोलह में, तीन अप्रैल दो हज़ार सोलह को। तो नीचे लिखेंगे भैया हम तीन अप्रैल दो हज़ार सोलह को इसकी स्थापना की गई। भारत नहीं पूरे विश्व का पहला सफेद बाघ रिजर्व कहाँ खोला गया? एम पी के सतना जिले के भैया मुकुंदपुर में। और कब? तीन अप्रैल दो हज़ार सोलह को। इतनी बात समझ में आई? जरा कमेंट करके बताइएगा भाई, जितनी बात हमने बताई अभी तक bagh pariyojana से, tiger project project से, उतनी बातें समझ में आ गई भी आपको? कहीं पर भी किसी को कोई दिक्कत हो रही हो तो तुरंत कमेंट करके हमको बताएं, ठीक। फिर आपको मोटिवेशनल कहानी बताते हैं, क्लास को यहीं पर एंड करते हैं। अगली क्लास में हमको बताएंगे भैया गिद्ध संरक्षण परियोजना के बारे में, है ना। और किसके बारे में भैया? हाथी परियोजना के बारे में, जो प्रमुख परियोजनाएं थी भारत सरकार के द्वारा और चलाई गई, उनके बारे में हम चर्चा करेंगे। तो आज की क्लास यहीं तक। जाने से पहले मोटिवेशनल कहानी को सुनते जाइएगा। जैसा कभी हमने शुरुआत में कही थी ना भैया, कभी जिंदगी में खुशियां मिले, ठीक है, तो मिठाई की तरह मिठाई समझकर खा लेना, और गम मिले और गम मिले तो क्या करना आपको, उसे गम मिले तो दवाई समझकर खा लेना। खुशियां मिले तो मिठाई समझकर खा लेना है, और गम मिले तो दवाई समझकर खा लेना है। उसी के ऊपर भी एक कहानी है। अब हुआ क्या कि एक गरीब परिवार का बच्चा था, उसके अंदर बड़े बन, बड़े आदमी बनने की एक ललक थी, उसके अंदर बड़ा आदमी बनने की एक इच्छा थी, नहीं हम बड़ा आदमी बनेंगे। और किसी महान व्यक्ति ने कहा भी है कि गरीब पैदा होना बुरी बात नहीं है, गरीब मरना बहुत बुरी बात है। कि भाई इंसान ने आपको वही हाथ पैर सब कुछ दिया है, भगवान ने सब कुछ आपको दिया है, हाथ पैर वही, दिमाग वही, सब कुछ दिया, तो आप क्यों नहीं करते अपने लिए प्रयास, ठीक है। तो उसी के ऊपर एक छोटी सी कहानी। अब वो गरीब बच्चा आगे बढ़ने के प्रयास में वो किसी तरह से हाई स्कूल किया, किसी तरीके से किसी तरीके से मजदूरी करके उसने हाई स्कूल की परीक्षा पास की। अब उसके दिमाग में सिर्फ एक ही चीज़ चल रही थी कि हमको आगे बढ़ना है किसी तरीके से। अब उसने एक बार पेपर में देखा कि एक जगह इश्तिहार निकला था, ठीक है। इश्तिहार क्या निकला था भैया कि एक कोई कंपनी थी, उसमें वर्कर्स की ज़रूरत थी, ठीक है, उसमें कर्मचारी की ज़रूरत थी, और जो क्वालिफिकेशन मांगी गई थी हाई स्कूल मांगी गई थी। पहुंच गया वहां पर अपना डॉक्यूमेंट्स लेकर जो भी इसके पास था। अब ग्रामीण क्षेत्र से जुड़ा हुआ लड़का था, बहुत ज़्यादा जानकारी थी नहीं इसके पास। वहां पहुंचा। अब कई लोग इंटरव्यू ले रहे थे कि कंपनी के लिए तुम क्या कर सकते हो, क्या नहीं कर सकते हो, इस तरह से। अब एक इंटरव्यूअर ने पूछा कि तुम्हारे पास ईमेल आईडी है? शायद कहानी आपने कभी ना कभी सुनी होगी इसको। उसने जवाब दिया, नहीं मेरे पास ईमेल आईडी तो नहीं है। तो इंटरव्यूअर ने कहा, यार दुनिया इतने आगे निकल गई, अभी तक तुम्हारे पास ईमेल आईडी नहीं है, तुम नौकरी करने कैसे चले आए यहाँ पर? उस इंटरव्यूअर ने उसको फटकार के बाहर निकाल दिया कि जब तुम्हारे पास ईमेल आईडी नहीं है तो नौकरी कैसे करोगे तुम। अब निराश हताश कंपनी से बाहर निकला, बड़ी उम्मीद लेकर आया था कंपनी में जॉब उसको मिल जाएगी। बाहर निकला, अपनी जेब टटोला तो उसको सिर्फ दो सौ रुपये जेब में मिले। अब वो सोच रहा था, वो उसने तय कर लिया था कि हमें वापस भी नहीं जाना है, हमें गांव भी नहीं जाना है, और गांव जाएंगे सफल होके जाएंगे, सक्सेस होके जाएंगे। दो सौ रुपये उसकी जेब में थे। उसने उन्हीं दो सौ रुपये से वहीं पास में एक मंडी थी, फल मंडी थी, वहां से सेब खरीदे और जितना सेब उसको मिला दो सौ रुपये में, उसने क्या किया, उसको एक पैकेट में बांधा और डोर टू डोर, दरवाजे से दरवाजे पर जाकर उसने सप्लाई कर दिया उस सेब को। अब उसको जब उसने सेब सप्लाई किया तो पूरा सेब सप्लाई करने के बाद उसको सत्तर रुपये का मुनाफा हुआ। अर्थात उसके पास अब कुल कितने थे, दो सौ सत्तर रुपये। दो सौ रुपये तो उसकी पूंजी थी, सत्तर रुपये उसको मुनाफा हुआ दो सौ रुपये से। उसके दिमाग में आ गया, यार ये तो काम बढ़िया है, ये काम बहुत अच्छा है कि दो सौ रुपये लगाने सत्तर रुपये मुनाफा हमको मिल गया। उसने यही काम शुरू कर दिया। अब रोज करता क्या, फुटपाथ पर सोता, सुबह होते मंडी जाता, वहां से कुछ फल खरीदता, उनको पैकेट में बांधता और दरवाजे से दरवाजे पहुंचा देता। भाई हमको आसानी है, जब उसी रेट में, भाई जो मंडी के अलावा जो मार्केट रेट है उसी रेट में हमको कोई लाके दरवाजे पर दे जाए कोई सामान, तो हम लेना क्यों नहीं पसंद करेंगे, और शुद्ध अच्छा सामान। तो इस तरह से इसने करना शुरू कर दिया। अब धीरे धीरे उसी मंडी में, उसी फल मंडी में इसकी एक अपनी दुकान हो गई, उसी फल मंडी में इसकी एक अपनी दुकान हो गई। धीरे धीरे इसको पता भी नहीं चला हम कब कितने आगे बढ़ रहे हैं। एक दुकान हुई, मेहनत करता गया, लगन से मेहनत करता गया, दो दुकान हुई, तीन दुकान हुई, और धीरे धीरे करके पूरे शहर में कम से कम आठ से दस दुकान इसकी हो गई फल की, और बहुत बड़ी बड़ी दुकान हो गई। उस सबका मालिक बन बैठा ये। अब पेपर में आर्टिकल निकला इसका कि गांव से आया हुआ एक बच्चा, गांव से आया हुआ एक व्यक्ति इस तरह से बहुत आगे निकल चुका है। वो गांव वालों गांव वाले जब उसको पढ़े तो हताश रह गए कि ये तो गांव में घूमता रहता था, नाकारा था, बेकार था, इतने आगे कैसे निकल गया। तो कुछ पत्रकार लोगों ने सोचा लाइए इसका इंटरव्यू लिया जाए, इससे पूछा जाए। अब कई चैनल्स चैनल्स के लोग इकट्ठा हो गए वहां पर, कई मीडिया के लोग इकट्ठा हो गए वहां पर, इंटरव्यू लेने लगे इसका। इससे जब उन, उन लोगों ने पूछा कि तुम इतने आगे कैसे बढ़े, ये सारी चीज बताता गया बताता गया। अब उसी में से एक मीडिया कर्मी ने कहा, मीडिया कर्मचारी ने कहा कि सर अगर आप अपना ईमेल आईडी दे दें तो जो इंटरव्यू है मैं आपके ईमेल आईडी पर सेंड कर दूंगा। इसने कहा वो तो नहीं है, इसने कहा वो तो नहीं है। उस मीडिया कर्मी ने कहा अरे सर आप इतने बड़े आदमी, इतने आगे बढ़ गए आप, आपके पास ईमेल आईडी नहीं है। तब इसने कहा कि सारा खेल तो ईमेल आईडी का ही है, अगर मेरे पास ईमेल आईडी होती तो मैं आज उसी कंपनी में कर्मचारी होता और शायद आठ से दस हजार रुपये कमा रहा होता, लेकिन आज मेरे नीचे कम से कम पाँच से छह सौ आदमी काम कर रहे हैं। तो सारा खेल किसका, ईमेल आईडी का ही तो है। मेरे पास ईमेल आईडी नहीं थी जिसकी वजह से मैं आज इतना आगे बढ़ पाया। इससे हमको सीख क्या मिलती है? सीख मिलती है कि अपनी क्षमता को पहचानिए कि हम किस लिए बने हुए हैं।
हम किसके लिए पर्टिकुलर बने हुए हैं, अपनी क्षमता को पहचानिए आप, है ना। और जिस दिन आप ऐसा करना सीख गए, अपनी क्षमता को जिस दिन पहचान गए आप कि हम किस लायक हैं, हम किस सेक्टर में, किस क्षेत्र में बेहतर कर सकते हैं, उस क्षेत्र में जिस दिन आप लग गए, आपको कोई भी असफल नहीं कर सकता है। ठीक है, इसी के साथ आज की क्लास को यहीं ओवर करेंगे। क्लास अटेंड करने के लिए, हमारा साथ देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। तहे दिल से सबका बहुत बहुत धन्यवाद। अगली क्लास में फिर मिलते हैं अगली कहानी के साथ, अगली मोटिवेशन स्पीच के साथ। तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। खुश रहिए, मुस्कुराते रहिए। नमस्कार।